आप लोगों को ना मेरी आईब्रो शेपिंग की वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आती है और बहुत सारे क्वेश्चन भी होते हैं कि आईब्रो की प्रॉपर शेप हम कैसे लें, इनर कॉर्नर से कितनी आगे तक होनी चाहिए, कितनी लेंथ होनी चाहिए। तो ये डिसाइड करने का मैं आप लोगों को एक बहुत ईजी तरीका बताती हूँ। आप लोगों ने पहले क्या करना है कि एक ना कोई भी टूल ले लो, चाहो तो ब्रश ले लो, चाहो तो इस तरीके से स्पूली ले लो और इसको रखो कहाँ पर, अपनी नोज़ के कॉर्नर पर। जब आप इसको नोज़ के कॉर्नर पर सीधा 90 डिग्री पर रखोगे तो तब आपको यहाँ पर क्या दिखेगा कि जहाँ पर ये टूल का एंड पॉइंट जाएगा ना, वो आपकी आईब्रो का इनर पॉइंट हो गया, ठीक है। फिर आपको इस तरीके से इसको थोड़ा सा तिरछे करते हुए, यानी कि आपकी आई बॉल के ऊपर से ले जाते हुए 45 डिग्री पर इस तरीके से रखना है और उसके बाद जो है आपको कुछ इस तरीके से इसको तिरछे में रखना है, यानी कि आपकी जो आई की एंड पॉइंट है वहाँ पर रखना है। तो तीन डॉट हमको यहाँ पर रिसीव हो गए और ये हमारी आईब्रो की तीनों गाइडलाइन है। इनर कॉर्नर से ये हमारी लेंथ है, आउटर कॉर्नर से लेंथ है और ऊपर साइड से ये हमारा क्या है, यहाँ पर आर्च का यहाँ पर वो है, आर्च कितना होगा हमारा, आर्च की गाइडलाइन है, ठीक है। तो ये चीज़ भी बहुत ज़रूरी होती है, बहुत ज़रूरी होती है कि आर्च हमें कितना ऊपर रखना है। बहुत सारे लोगों को आपने सुना होगा ना कि हमारी आईब्रो जो है माउंटेन शेप में कर दो, आर्च शेप में कर दो, बट वो फेस के अकॉर्डिंगली होती है, फेस पर शूट भी होनी चाहिए। एक्चुअली हम आईब्रोज़ को जितना ज़्यादा माउंटेन शेप में लेकर जाते हैं, हमारी जो ब्राइड है, नॉन ब्राइड है, थोड़ा सा क्लेवर टाइप की लगती है। तो हमारी, हमें अपनी ब्राइड को डिसेंट दिखाना है, क्लेवर दिखाना है, ये जो है थोड़ी बहुत मेकअप आर्टिस्ट के हाथ में भी होता है। मेकअप से बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। एंड कुछ इस तरीके से हम फिल करेंगे आईब्रोज़ को और ये हमारी गाइडलाइन हो जाएगी। अच्छा, बहुत लोगों के साथ क्या दिक्कत होती है कि एक आईब्रो तो परफेक्टली शेप हो जाती है, बट सेकंड वाली जो आईब्रो है वो अच्छे से शेप नहीं होती है। उसके लिए भी ये जो गाइडलाइन है ना, ये तरीका है, ये बहुत अच्छा है। आप सेकंड साइड से भी, मतलब कि दूसरी साइड से भी कुछ इसी तरीके से टूल रखेंगे और आईब्रो की प्रॉपर शेप निकालेंगे। आप लोगों ने कई लोगों के मेकअप में नोट करा होगा, या ब्राइडल मानो सामने बैठी है तो आपको ऐसा लगता है कि इसकी एक आईब्रो ऊपर है, एक आईब्रो नीचे है। तो नेचुरली तो होती है, ऊपर नीचे होती है आईब्रो, बट जब हम किसी का मेकअप करते हैं तो हमारा ये फ़र्ज बनता है कि हम दोनों चीज़ों को इक्वल करें। इसीलिए तो यार वो इंसान हमसे मेकअप करवाने आया है। तो मुझे कमेंट करके बताना कि किस किस ने किसी ब्राइड में या फिर वो कहीं शादी में गया हो या उसने देखा हो कि किस किसी ब्राइड का देखा हो कि एक आईब्रो ऊपर है, एक आईब्रो नीचे है, मुझे कमेंट सेक्शन में बताना ज़रूर, ठीक है। अब मैं क्या करूँगी कि यहाँ पर आई बेस बनाऊंगी और आई बेस में बनाऊंगी वाइट कलर का, यानी कि जो आइवरी शेड है।
ये कलर मैं यहाँ पर इसलिए अप्लाई कर रही हूँ कि कई लोग पूछते हैं कि ये वाइट कलर क्या होता है। ये एक कंसीलर होता है, कंसीलर का शेड होता है, इसको कहा जाता है आइवरी कलर। इसको जो है हम बेस बनाने के लिए भी यूज़ करते हैं, कई फेयर स्किन टोन पर जो है हम इसको हाईलाइटिंग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, कई मेकअप आर्टिस्ट करते हैं और आप इसको एज अ काजल भी यूज़ कर सकते हैं। जब हम क्रिएटिव आई मेकअप करते हैं तो वहाँ पर हमें वाइट कलर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। इस वजह से हमारी पैलेट में हमारे पास एक ना वाइट कलर का शेड होना ही चाहिए। मेरे पास काफ़ी अच्छी अच्छी पैलेट्स हैं जिसमें कि वाइट कलर का शेड नहीं था, तो इस वजह से मैंने एक लोकल पैलेट मंगवाई थी आई शैडो की, जो कि मैंने आपको दिखाया था ना पिछली वीडियो में, हाफ एंड हाफ की पैलेट है, उसमें एक वाइट कलर का शेड है। तो हर कलर की ज़रूरत पड़ती है, हम जैसे जैसे काम करते हैं ना वैसे वैसे हमें समझ में आता है कि हमें कौन सा कलर रेगुलर यूज़ में हो रहा है, कौन सा कलर हमें क्लाइंट में ज़्यादा लग रहा है। तो जैसे आप लोग पूछते हो ना कि कौन सी ले कौन सी ले, तो मेरे हिसाब से एक तो आपके पा, आपके पास ना दो पैलेट होनी बहुत ज़रूरी है, एक फुल्ली कलरफुल और एक फुल्ली न्यूड। तो दोनों आपके पास जब आपने दो ले ली फिर आपको लेने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि न्यूड जो लुक होते हैं वो आप अपने क्लाइंट में दोगे क्योंकि वही इस टाइम पे सबसे ज़्यादा ट्रेंड में है, और कलरफुल जब आप करोगे तो वो आप क्रिएटिव वर्क करोगे, यानी कि डेमो के लिए, फोटोशूट के लिए, वीडियो शूट के लिए, ठीक है। क्योंकि क्लाइंट पर तो आपको क्लाइंट की पसंद का ही देना पड़ेगा ना, चाहे उसके आई पर कलरफुल अच्छा लग रहा हो उसके ड्रेस के साथ, बट अगर वो चाहता है न्यूड तो हमें न्यूड ही देना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।